इस वीडियो में करेंगे क्लास 10 एक्सरसाइज 12.3 क्योस्चन 15 इन फिगर ABC is a quadrant of a circle of radius 14 cm and a semicircle is drawn with BC as diameter क्योस्चन ध्यान से सुनो क्या है इन दा गीवन फिगर ABC is a quadrant ABC क्या दे रखा है हमे एक quadrant दे रखा जो white color का आपको region दिखाई दे रहा है उसके अंदर radius जो है circle का वो कितना है 14 cm and a semicircle is drawn with BC as diameter BC को diameter मानते हुए एक semicircle उपर की तरफ बनाया हुआ है find the area of the shaded region तो उपर वाले semicircle के अंदर जो ये blue color का region है ये आपको find out करना है सबसे पहले ये देखो कि जो हमारा उपर semicircle बना हुआ है वो किस पर बना है BC और BC की side हमें नहीं दे रखी कि BC की length कितनी है तो सबसे पहले आपको क्या करना है BC diameter को ही find out करना है कि हमारा किस diameter के उपर semicircle बना हुआ है उसके लिए क्या करेंगे हम in triangle ABC angle A जो है वो क्या है 90 degree तो यहाँ पर हम कौन सी theorem यूज कर सकते हैं by pythagoras theorem अब A angle 90 degree है तो A के सामने BC क्या होगा हमारा hypotenuse तो BC का square is equal to किसके हो जाएगा AB square और plus में AC का square अब values को put करते हैं यहाँ पर तो BC square equal to AB देखो हमारे पास क्या है AB जो है radius of the circle है तो यहाँ पर कितनी दे रखी है हमें 14 value दे रखी है इसकी तो 14 का square प्लस में AC की value भी 14 का square simplify करो इसको BC is equal to क्या हो जाएगा under root 14 का square क्या हो गया 196 और plus में 196 तो BC equal to क्या आगया मेरे पास under root 196 multiplied 2 लिख सकते हैं हम इसको जोकि 196 और 196 कितने times है 2 times है तो BC equal to क्या आगया यहाँ पर इसका हम 196 का root करेंगे तो बाहर क्या आएगा 14 और under root 2 रह जाएगा तो मेरे पास BC की value आगई 14 root 2 centimeter अब हमें क्या लिखना है यहाँ पर radius of semicircle radius of semicircle जो हमारा BC diameter पर बना है वो किसके equal हो जाएगा 14 root 2 तो हमारी पूरी length है तो इसका half क्या हो जाएगा 14 root 2 divide by 2 मतलब कितना आगया यहाँ पर 7 under root 2 centimeter यह आगया मेरे पास radius of semicircle अब बात करते हैं यहाँ पर तिन्नो एरिया आज की तिन्नो एरिया फाइंड आउट करेंगे उसके बाद हमारा shaded region निकलेगा पहले निकालेंगे हम area of triangle ABC जो हमारी triangle ABC बनी हुए है उसका area निकाल लो 1 by 2 into base into height base क्या है AC into height क्या है AB value put कर लो 1 by 2 multiply AC की value भी 14 और AB की value भी 14 2 से cut किया 2 7 जा 14 14 7 जा क्या आगया यहाँ पे 98 cm2 इतनी बात समझ में आई आगे देखो area of sector ABDC हम क्या निकालेंगे यहाँ पे area of sector निकालेंगे ABDC D point हम यहाँ पे assume कर लेते हैं हो गया हमारा D point ठीक है ABDC इस sector का area हम find out करेंगे तो कितना होगा theta by 360 multiply pi r square theta की value क्या होगी 90 by 360 multiply pi की value क्या हो जाएगी 22 by 7 और radius हमारा क्या है यहाँ पे 14 multiply 14 यहाँ पे दियान से देखो ABDC इसके अंदर AC और AB क्या है radius तो 14 value है 19 बंजा 19 19 फॉर जा 360 cut करो 7 बंजा 7 7 टू जा 14 2 टू जा 4 और 2 से बंजा 14 22 की और 7 की multiply करेंगे तो 154 cm square अब हमें क्या चाहिए area of semicircle भी चाहिए जो हमारा semicircle बनाया है BC diameter पे तो उसका area हम यहाँ पे निकाल लेते हैं area of semicircle semicircle क्या हो जाएगा पूरे complete circle का area क्या होता है pi r square semicircle का है तो by 2 कर लेंगे pi की value 22 by 7 multiply यहाँ पे radius कितना है हमारा semicircle का radius 7 root 2 था तो 7 root 2 multiply 7 root 2 और divide by क्या करेंगे यहाँ पे 2 7 से 7 cancel तो यहाँ पे क्या आगया मेरा 2 से 11 तो यहाँ पे value क्या आगी 11 7 जा क्या हो गया 77 multiply root 2 और root 2 कितना हो गया 2 तो 77 2 जा क्या हो गया 154 centimeter square अब main बात आती है area of shaded region किस तरिके से find out हो ध्यान से देखो हमने क्या निकाला BC diameter पे जो उपर की तरफ हमारा semi circle बना हुआ है वो area आगया हमारे पास 154 centimeter square मतलब उसमें हमारा blue color का region भी और यह area भी include है जो मैंने यहाँ पे mark करके दिखाया है यह उपर का area आगया 154 centimeter square अब मुझे shaded region चीए उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा जो यह पूरा का पूरा हमारा semi circle का area है इसके area में से अगर मैं जो यह black color से मैंने shade किया है इस area को subtract कर दू तो area of shaded region आ जाएगा मेरे पास अब यह area कैसे पता चले BDC का जो black color से dotted दिखाया है यह कैसे निकले इसको निकालने के लिए simple सा तरीका है देखो हमने अभी अभी निकाला था area of sector a, b, d, c a, b, d, c पूरे sector का area निकाला था इसमें से अगर मैं strangle का area subtract कर दूँ तो जो यह dotted line है black color वाली यह area बच जाएगा सबसे पहले हम find out करेंगे b, d, c का area area of b, d, c वो कैसे निकलेगा area of sector a, b, d, c और माइनस कर दूँ मैं area of triangle a, b, c निकल जाएगा area of sector कितना आया है मेरा 154 और माइनस कर दूँ area of triangle 98 तो 154 में से 98 गया तो मेरा कितना आ गया है यहाँ पे 56 cm2 यह आ गया मेरा जो black color से मैंने shade कर रखा है वो आ गया 56 cm2 अब मुझे क्या चीए area of shaded region area of shaded region shaded region वो किसके equal होगा area of semicircle semicircle अगर मैं semicircle के area में से black वाला area area of b, d, c subtract कर दू तो area आ जाएगा shaded region का area of semicircle कितना है 154 माइनस में area of b, d, c कितना है हमारा area of b, d, c अभी निकाल ला है 56 तो माइनस में 56 तो कितना आ गया 154 में से 56 गया 98 cm2 यह आ गया मेरा area of shaded region सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए